चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय की ओर से जो आज BA, BSC या बीकॉम कर रहे होंगे और आप पार्ट वन के स्टूडेंट होंगे, अगर आपका सेशन 2020 से 23 है तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। दोस्तों, जितने भी स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन और एग्जामिनेशन फॉर्म भर लिए हैं तो तो बढ़िया है। अगर जो स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं कर पाए हैं और साथ ही परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाए हैं तो दोस्तों इसकी तिथि बढ़ाई गई है और आप लोग कब तक और कैसे भरेंगे, चलिए इसी वीडियो में आपको समझाने वाले हैं। साथ ही दोस्तों, अगर आप एग्ज़ाम को लेकर परेशान हो चुके हैं, आप लोग का एग्ज़ाम के बारे में कुछ जानना है तो इस वीडियो पे बने रहिए। साथ ही दोस्तों, प्रमोटेड छात्र ध्यान देंगे, इसमें पार्ट वन और पार्ट थर्ड से रिलेटेड जो जानकारी है वो आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो ये आप देख सकते हैं, ये 20 अप्रैल को ये नोटिस जारी किया गया था, जिसमें बताया गया है कि स्नातक प्रथम खंड प्रतिष्ठा सामान्य कला विज्ञान एवं वाणिज्य पाठ्याचार्य सत्र 2020 से 23 में पंजीयन के संबंध में जारी किया गया है और एक दिन पहले आपको एग्जामिनेशन फॉर्म भरने के संबंध में जारी किया गया था। तो चलिए क्या जारी किया गया है यहाँ पे आपको बताते हैं। तो ऊपर में तो कोरोना महामारी को लेकर बताया गया है, इससे आप लोग संक्रमित से बचें और संक्रमण के प्रसार देखते हुए स्नातक प्रथम खंड प्रतिष्ठा सामान्य कला विज्ञान एवं वाणिज्य सत्र 2020 से 23 में विश्वविद्यालय की website L N M U dot A C in पर ऑनलाइन के माध्यम से पंजीकरण सामान्य विलंब शुल्क के साथ तीस रुपये के साथ आप लोग 30 अप्रैल तक आपका फॉर्म स्वीकार किया जाएगा। जो स्टूडेंट का किसी कारण से उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया था तो आप लोग तीस रुपये शुल्क के साथ आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन करवा लीजिएगा। अगर दोस्तों जो स्टूडेंट पार्ट वन में है और रजिस्ट्रेशन में किसी प्रकार की समस्या हो रही है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। वैसे दोस्तों रजिस्ट्रेशन पे ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ कैसे आपको एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करना है। अगर दोस्तों आप यहीं पे पार्ट वन के प्रमोटेड स्टूडेंट होंगे और आप लोग एग्जामिनेशन फॉर्म भरने में आपको समस्या हो रही होगी तो दोस्तों चैनल पर बहुत सारा वीडियो अपलोड है और आप लोग को जो समस्या होगी उसकी समाधान मिल जाएगी। दोस्तों कितने स्टूडेंट का कहना है कि पेमेंट नहीं कट रहा है और पेमेंट कटने के बाद प्रिंट आउट नहीं आ रहा, तो ये सर्वर प्रॉब्लम है। आप लोग बारह से चौदह घंटा वेट कीजिए और आपका ये सही हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद बताया गया है कि आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन और एग्जामिनेशन फॉर्म जब भर लेते हैं तो उस प्रतिलिपि को निकाल कर और अपने महाविद्यालय में निश्चित रूप से जमा करेंगे। यहाँ पे बता दिया गया है निश्चित रूप से जमा करेंगे, यानी अनुरोध करके बताया जा रहा है कि आपको निश्चित रूप से जमा कर देना है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि पंजीकरण प्रपत्र भरते समय यदि पंजीयन प्रपत्र की प्रतिष्ठा विषय को छोड़कर और सब्सिडी विषय, पिता, माता, जन्मतिथि आदि इसी प्रकार की त्रुटि अपने स्तर से सुधार करवा सकेंगे जमा करके, जैसे आप लोग अपने महाविद्यालय से करवा सकते हैं, यानी अपने कॉलेज से। आपको यूनिवर्सिटी का चक्कर नहीं लगाना है और यूनिवर्सिटी बंद है तो दोस्तों बहुत सारे कॉलेज भी बंद हैं, जो भी कॉलेज ओपन है तो आप लोग जाइए पता कीजिए और आप लोग जा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि पूर्व में सत्र 2019 से 22 में नामांकित छात्र छात्राएँ जिनका पंजीयन नहीं हो सका है, वैसे छात्र छात्रा भी ऑनलाइन के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। जो स्टूडेंट 2019 से 22 वाले सेशन में अपना रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए होंगे तो वो लोग रजिस्ट्रेशन करके एग्जामिनेशन फॉर्म भर के और अपना एग्जाम दे सकते हैं। तो दोस्तों जो भी आगे अपडेट आएगा मैं आपको बता दिया हूँ। और दोस्तों एग्जाम को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट डाउट में है, तो दोस्तों आप लोग का एग्जाम है वो कैंसिल हो चुका है। तो मई के पंद्रह, पंद्रह मई के बाद ही आप लोग का एग्जाम के बारे में किसी प्रकार की सूचना जारी किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप प्रमोटेड स्टूडेंट होंगे तो अपना ई एक्स वाले स्टूडेंट अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर लीजिए और अपने कॉलेज में जमा कर दीजिए, क्योंकि तीस रुपये शुल्क के साथ आपको भरे जा रहे हैं। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। फिर।